हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल kanchan desi khana में आपका फिर से स्वागत है। तो चलिए आज हम बनाते हैं फिर से thali ki recipe जो बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने दाल लगा लेते हैं जो सभी के घर में बनते ही हैं। इसके लिए मैंने अरहर दाल और मसूर दाल को कुकर में रख के अच्छे से दो से तीन पानी से धो ली थी और उसमें स्वाद के अनुसार नमक, एक चम्मच हल्दी और थोड़ी सी सरसों का तेल डाल देंगे और इस कुकर को लगा करके गैस पे रख दिए हैं और इसे पाँच से छः सीटी आने तक पकने देंगे। जब तक दाल बन रही है तब तक इधर मैं कद्दू की सब्जी बना लेती हूँ। कद्दू के छोटे छोटे पीस में काट लेंगे इस तरह और उसको अच्छे से धो करके कढ़ाई को गर्म करके सरसों का तेल रख करके उसमें पंचफोरन, सूखा मिर्च और हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। डाल करके सभी चीज़ को थोड़े से भूनने देंगे और उसमें प्याज को ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने प्याज नहीं डाला है, आप चाहे तो प्याज इसमें रख कर बना सकते हैं। और कद्दू को डाल देंगे और उसको चला करके ढक करके पकने देंगे। थोड़ी देर सॉफ्ट हो जाएगी इसे इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और एक चम्मच के करीब मैंने चीनी डाल दी है ताकि ये सब्ज़ी मीठा बने। मीठा सब्ज़ी ना बहुत अच्छी लगती है तो इसका टेस्ट अच्छा लगता है खाने में और सिंपल भी रहती है, बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं। तो चलिए जब तक ढक के डाल देते हैं पकने के लिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे अरबी के पत्ते की सब्ज़ी बनाएंगे। तो इसके लिए बड़े और छोटे साइज़ के मैंने पत्ते लिए हैं। सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले बेसन तैयार कर लेते हैं। इधर कद्दू के सब्जी पक गए थे, इसीलिए इसको तेज़ गैस पे थोड़ा सा इसको मिक्स करके और दूसरे बर्तन में रख लेंगे। उसके बाद बेसन तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे चावल को ओवरनाइट फूलने के लिए डाल दिए थे और सभी चावल को मिक्सी जार में रख करके ग्राइंडिंग कर लेंगे। उसके बाद बेसन मिलाने के लिए एक बड़े से बर्तन लेंगे और उसमें सारे चावल पीसे हुए चावल को डाल देंगे और तीन बड़े चम्मच चना बेसन को डाल देते हैं। और बेसन के क्वांटिटी के हिसाब से मसाला डालेंगे। इसके लिए दो चम्मच तीखी वाली मिर्ची पाउडर डाल देते हैं, एक चम्मच हल्दी पाउडर और दो से अढ़ाई चम्मच धनिया पाउडर डाल दी है। स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं, साथ ही में एक चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। उसके बाद अजवाइन को क्रश करके डाल देंगे और थोड़ी सी पानी डाल करके इसको मिक्स करेंगे। बेसन को यहाँ हमने ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, थोड़ा सा गाढ़ा ही रखनी है ताकि अरबी के पत्ते में ये आसानी से लग जाए और ये बाहर नहीं निकले। बेसन को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। उसके बाद अरबी के पत्ते को ऊपर वाले डंठल जो होता है उसको अच्छी तरह से उसको पूरे को छील लेंगे इस तरीके से। ये वाली ptte ki sabji किस तरीके से आप लोग बनाते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर मैंने बड़े साइज़ का और छोटे साइज़ का दोनों साइज़ का पत्ते लिए हैं और सारे पत्ते के डंठल को मैंने हटा लिया है। अब इसमें बेसन लगाएँगे। इसके लिए मैंने एक पत्ते को स्लेब पे बिछा दिए हैं और एक करछुल बेसन लेकर के उस पर डाल करके इस तरह से मिला लेनी है। फिर दूसरी पत्ते को इस तरह से डाल लेनी है और इसी तरह बेसन लगा देंगे। फिर तीसरी पत्ते को ऐसी तरह डाल लेंगे और सभी को मिलाते रहेंगे। चार से पाँच पत्ते को फैला करके इस तरह से बेसन लगा लेनी है। ये सब्ज़ी बनाए हुए मुझे काफ़ी दिन हो गए थे, इसीलिए इसका थोड़ा ना मोड़ना भूल रही थी, इसीलिए दोनों साइड से इसके मोड़ के बनाते हैं। चलिए तो पहले पहले इस साइड से उल्टे तरफ़ से मोड़ के बनाए हैं तो ये भी ज़्यादा बेटर बना है। इसके बाद इसको धागा से लपेट देते हैं। आप चाहे तो कोई सा भी धागा ले सकते हैं। मैंने जो सिलाई मशीन पे यूज होता है वही धागा से इसको अच्छी तरह से पूरे लपेट लिए हैं और चाकू से बचे हुए पार्ट को काट लेते हैं। एक ठो बन करके तैयार हो गई है। तो चलिए सभी पत्ते को इसी तरह से हम सभी को बना लेते हैं। इस बार पत्ते को इस साइड से घुमा करके, यानी सीधे घुमा करके इसको बेसन लगा करके इस तरह से फोल्ड किए हैं। तो ये वाली पहले वाली से ज़्यादा बेटर बनी है। तो इसी तरीके से सभी पत्ते को फोल्ड करके सभी को बना लेते हैं। सारे पत्ते को इसी तरह से मैंने मोड़ लिया है। उसके बाद गैस पे कढ़ाई डाल करके, कढ़ाई को गर्म करके इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी में बर्तन स्टैंड को, ये वाली स्टैंड को डाल देनी है और उसके ऊपर सारे पत्ते को डाल देनी है और ऊपर से ढक देनी है ताकि ये पूरा अच्छे से इसमें भाप आ जाए और अच्छे से ये पक जाए। जब तक ये पत्ते पक रहे हैं तब इधर मैं दाल को रेडी कर लेते हैं। दाल में गर्म पानी डाल करके इसमें सिंपल सा छौंक लगा देते हैं। जीरा, राई, सूखी मिर्च रख करके इसमें छौंक लगा दिए हैं और दाल बन गए हैं। चलिए इसको साइड कर लेते हैं। पत्ते की सब्जी को ग्रेवी लगाने के लिए मैंने यहाँ पीली वाली सरसों को पीस लेते हैं। आप चाहे तो प्याज, धनिया मसाला रख करके आप इसमें ग्रेवी लगा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे सरसों के मसाले में ही सब्जी बना रही हूँ। जब तक इधर पत्ते भी रेडी हो गए हैं, इसमें थोड़ा सा चाकू लगा करके देखे हैं तो ये मतलब अच्छे से सीज गए हैं। तो इसको दूसरे बर्तन में हमने निकाल लिया है और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। यहाँ मैंने सब्जी में ग्रेवी बनाने के लिए कढ़ाई को गर्म करके सरसों का तेल रख दिए हैं और इसमें सरसों, पचफोरन और सूखी मिर्च डाल करके उसको थोड़ा सा चटकने देंगे। उसके बाद पीसे हुए सरसों के मसाले में मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा पानी डाल करके सभी को मिला करके और फ़ौरन जब थोड़ा सा ब्राउन हो जाए और उसमें डाल देनी है और स्वाद के अनुसार नमक डाल देनी है और उसको अच्छी तरह से चला लेंगे। और उसके बाद मैंने यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे और एक छोटी चम्मच काली मिर्च डाल करके और थोड़ी थोड़ी सी पानी डाल करके इसको मिक्स कर देनी है और मसाले को ढक करके पका लेनी है कुछ देर तक। जब तक मसाला पक रहे हैं तब तक यहाँ हमारे पत्ते भी ठंडे हो गए थे, इसका धागा निकाल लेते हैं।
पत्ते अच्छे से पक गए थे, इसीलिए धागा को आराम से ही निकाले। बहुत ही आसानी से धागा निकल जाते हैं। सारे धागे निकालने के बाद इस तरह से इसके छोटे छोटे पीस में काट लेनी है। आप चाहे तो इसे पतला भी रख सकते हैं या मोटा पीस भी काट सकते हैं। तो इस तरह से मैंने सभी को काट लिए हैं और इसको मैं फ्राई करने के लिए सारे को इकट्ठे कर लिए हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने गैस पे ये नॉन स्टिक का पैन चढ़ा देते हैं और इसको अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। उसके बाद इसमें तेल डाल देते हैं। आप चाहे तो कोई सा भी तेल ले सकते हैं। तो इसमें तेल डालने के बाद तेल को बहुत अच्छी तरह से गर्म कर लेनी है। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो पत्ते को बेसन में लगा करके ऐसे इसी तरह लपेट करके पूरे अच्छे से तो इसमें तेल में एक एक करके डाल देनी है। सारे को इसी तरह से डाल करके फ्राई कर लेनी है। मसाला को भी चला लेती हूँ ताकि ये बीच में चपके नहीं। थो, थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसको चलाते रहना है और मसाला को इस तरह इसी तरह पूरा भून जाएगी। तो यहाँ पे सारे पत्ते एक साइड से फ्राई हो गए हैं, सभी को पलट दिए हैं। पलटने के बाद सारे पत्ते अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इसको दूसरे बर्तन में हम निकाल लेते हैं। ये फ्राई किया हुआ पत्ता भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। इसको ऐसे ही फ्राई करके भी खाया जा सकता है और इसको ग्रेवी लगाकर भी खाया जा सकता है। हमारे यहाँ अक्सर ये बनते ही रहते हैं, हमारी बाड़ी से निकलता है तो अक्सर हम बनाते ही रहते हैं। तो चलिए यहाँ पर मसाला भी बनकर तैयार हो गई है। तो इसमें पानी डाल लेते हैं, जितने ग्रेवी रखनी है उसी के क्वांटिटी में मैंने पानी डाल लिए हैं और इसको थोड़ा सा उबलने देते हैं। जब मसाला पक गए हैं तो इसमें फ्राई किया हुआ पत्ता डाल देते हैं। सारे पत्ते डालने के बाद इसको ढक करके धीमी आंच पर पका लेनी है और उसके बाद गैस बंद कर देनी है। सब्जी बनकर तैयार हो गई है। सारे खाने हमने बना लिया है। उसके बाद चलिए थाली लगाते हैं। थाली में मैंने चावल डाल लिए हैं और फ्राई किए हुए पत्ते को डाल लेते हैं। उसके बाद दाल डाल लेंगे और पत्ते को सब्जी जो बनाई थी वो डाल लेते हैं। हमारी थाली बनकर रेडी हो गई है। रेस, ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। Okay bye. साथ ही में ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत thank you.